तो देखिए, सबसे पहले जो है हम इस फर्टिलाइज़र को इसमें डालेंगे। ये देखिए, एक चम्मच ये है, इसको हम चारों तरफ से किनारे से डाल दे रहे हैं। चारों तरफ से किनारे से डालना है, जड़ के पास नहीं। उसके बाद ये दो चीज़ें हम उसमें जो है ये भी किनारे से डालेंगे। डालने के बाद हम इसको इसी मिट्टी से ढक देंगे और उसके बाद जो है हम इसमें ये पानी डाल देंगे। बाकी आगे की पूरा ए टू जेड जानकारी हम आपको इस वीडियो में ए टू जेड पूरी जानकारी देंगे। तो चलिए शुरू हो जाते हैं। हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, हमारे channel my organic green garden में आपका भरपूर स्वागत है। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आज हम आप लोगों का एक आभार व्यक्त करना चाह रहे हैं कि आज आप लोगों के वजह से हमारा माई Organic Green Garden परिवार दस हज़ार लोगों का हो चुका है। ये आप सब व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के द्वारा ही संभव हो पाया है। फ्रेंड्स, इसी तरह से अपना स्नेह हमारे साथ बनाए रहिए। हमको इसी तरह से पर्यावरण में ऊपर उठाने के लिए अपने जो है स्नेह और सहयोग देते रहिए। हम आप लोगों के सारी समस्याओं का निवारण करने का प्रयास करते रहेंगे कमेंट के माध्यम से। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोग इसी तरह से हमको और ऊंचा उठाएंगे और आगे बढ़ाएंगे। तो चलिए फटाफट से देर न करते हुए हम इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आज का हमारा ये विषय है कि मोरपंख का पौधा हमें घर में लगाना चाहिए या नहीं। अगर हम लगाते भी हैं तो उसके कितने पौधे हमें घर में लगाना चाहिए और उसको हमें किस स्थान पे रखना चाहिए, उसका हमें कैसे केयर करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए कि वो जो है हरा भरा, खूबसूरत, गोल मटोल और देखने में बहुत ही जो है अच्छा लगे। तो ये वीडियो में हम इस सारी बातों को बताएंगे, तो आप वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो स्किप नहीं करिएगा। तो चलिए फटाफट से हम जो है वीडियो शुरू कर लेते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, मोरपंख ही नहीं, चाहे जो भी पौधा आप लगाएं, चाहे जिस चीज़ में लगाएं, गमले में, बड़े ग्रो बैग्स में या कंटेनर में, कहीं भी लगाएं, आप उसमें डेढ़ इंच से अधिक जगह न छोड़ें। इसलिए न छोड़ें कि आप लोग हमेशा ये कहते हैं कि हमारा पौधा खूबसूरत नहीं रहता है, गोल मटोल नहीं रहता है, घना नहीं रहता है, उसके पत्ते पीले हो हो करके गिरते हैं। तो ये सब इसी वजह से होता है फ्रेंड्स। जब ज़्यादा जगह आप गमले में छोड़ेंगे और उसमें जब पानी डालेंगे तो जितने भी आप विटामिन्स और मिनरल्स, पोषक तत्व इसको दिए रहेंगे, वो पानी के साथ सारा ड्रेन होल के माध्यम से बाहर निकल जाएगा और आपका जो है पौधे को कुछ नहीं मिल पाएगा। और दूसरी चीज़, उसमें पानी भी अधिक रहेगा, इस वजह से आपके पौधों के पत्ते जो है पीले पीले रहते हैं। तो ये हम आपको पहली जानकारी इसलिए दे रहे हैं कि सबसे पहला ध्यान आप ये रखिए। दूसरी चीज़ आपको ये रखना है कि जब भी आप पौधा लगाइए तो पौधे को एक हेल्दी पौधा देख करके ले आइए। ऐसा नहीं कि आप पहले से ही पौधा जो है अच्छा न लाएं तो वो पौधा आपका अच्छे से ग्रो नहीं करेगा। तो और तीसरी चीज़, जब आप उसकी मिट्टी बनाइए तो मिट्टी में आप फिफ्टी फिफ्टी का हमेशा रेशियो रखिए। ये नहीं कि सिर्फ मिट्टी में आप लगा देंगे तो आपका पौधा अच्छे से विकास नहीं करेगा। तो आप जो है सबसे पहले फोर्टी परसेंट अगर इसमें मिट्टी ले रहे हैं, फोर्टी परसेंट ही लीजिए। फोर्टी परसेंट गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो अवेलेबल हो आपके पास वो लीजिए। ये कोई मायने नहीं रखता है कि आप Gardening के लिए वही चीज़ कंपलसरी हो। आप शौक से फ्रेंड्स Gardening करिए, किसी दबाव में आप Gardening मत करिए कि हमको यही चीज़ रहेगा तभी हम Gardening करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। तो उस उसके बाद उसमें जो है क्रश किए हुए पत्ते अगर आपके पास मिल जाए, आपके यहाँ हो, हम हम तो बहुत दिनों से Gardening कर रहे हैं, पंद्रह सालों से, तो मेरे पास ऑलरेडी रहता है पत्ते, मैं कटाई छटाई करती हूँ तो उसे मैं फेंकती नहीं हूँ। तो क्रश किए हुए पत्ते डाल दीजिए। अगर नहीं है पत्ते तो आप लीफ कंपोस्ट मार्केट में या ऑनलाइन आसानी से मिल जाता है, आप जो है उसे भी ले सकते हैं। वो डालना पौधों में बहुत ज़रूरी होता है अगर आप ऑर्गेनिक जो है Gardening कर रहे हैं तो। उसके अलावा आप जो है उसमें धान की भूसी या रेत या जो है कोकोपीट जो भी आपके यहाँ अवेलेबल हो आसानी से मिल जाए, वो आप इसमें थोड़ा सा मिला दीजिए। उसके अलावा आप इसमें कुछ राख वगैरह भी डाल दीजिए। ये सारी जो है खर पतवार से फ्रेंड्स ना पौधे बहुत अच्छा ग्रोथ लेकर चलते हैं। आप हमारे पौधे के ग्रोथ को देखिए, एक साल पुराना ये पौधा है और आप इसकी पत्तियों को देखिए, बिल्कुल साफ सुथरा, हरी भरी, खूबसूरत, एक भी पत्ती आपको पीली नज़र नहीं आएगी, एक भी टहनी आपको सूखी नज़र नहीं आएगी। ये सब इसी का नतीजा है। तो ये हो गई मिट्टी की बात। और देखिए मैं इसको 12 बाई 12 के गमले में ही लगाई हूँ, तो इसे ज़्यादा बड़े में लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। और समय समय पर एक साल में इसकी एक बार फरवरी माह में कटाई छटाई होती है। इसको गोल मटोल मैं कैसे बनाऊंगी तो आप हमसे जुड़े रहिएगा। तो ये इसकी बात होगी। अब बात ये आती है कि हमें इसका कैटो पौधा अपने घर में लगाना चाहिए, कितना पौधा। तो फ्रेंड्स कम से कम आप मोरपंख अगर लगा रहे हैं तो इसे दो पौधे आप लगाइए। वास्तुशास्त्र के हिसाब से दो पौधे मोरपंख घर में लगाना बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो उसके बाद आप जो है इसे लगाने का स्थान कहाँ है, मैं एक वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, उसे आप जो है गेट के पास लगाइए। तो ये बहुत ज़रूरी है, गेट के पास लगाइए। अगर आपके पास गेट के पास जगह नहीं है तो आप इसे अपने दरवाज़ा, जहाँ मेन दरवाज़ा है वहाँ भी आप लगा सकते हैं, दोनों तरफ। तो ये सब इसका ध्यान देने वाली बात हो गई। अब इसमें जो है समय समय पे हम क्या-क्या जो है फर्टिलाइज़र डालेंगे, ये भी हम इस वीडियो में आपको बता दे रहे हैं। तो देखिए, जैसे जैसे समय की शुरुआत होती है, मौसम बदलता है, तैसे तैसे आपको फर्टिलाइज़र इसमें जो है डालना पड़ता है। तो जैसे अब देखिए ठंड की शुरुआत हो चुकी है तो हमें इसको हरा भरा और सुंदर रखना है, तो हम ये सारी फर्टिलाइज़र इसमें डालेंगे। ये है जो एप्सम साल्ट, जिसको मैग्नीशियम सल्फेट बोलते हैं, ये ले लीजिए और नीम की खली ले लीजिए और एक कुछ गोबर की सड़ी हुई खाद ले लीजिए। ये सारी चीज़ों को बस ज़्यादा इसको फर्टिलाइज करने की ज़रूरत नहीं, ये इसमें हम डाल देंगे तो ये पौधा बहुत ही सुंदर लगेगा देखने में। तो ये सब चीज़ों को हम इसको खोद करके डाल देते हैं और जब इसको जितना पानी की ज़रूरत होगी उतना ही हम इसमें पानी डालेंगे, बस यही इसका केयर है। और फिर पूरे साल ये अच्छे से हर तीन चार महीने में हमको इसको फर्टिलाइज करना पड़ता है, खुराक देनी पड़ती है, तभी ये खूबसूरत लगता है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा ना तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा, क्योंकि मैं इन्फॉर्मेशन हमेशा अच्छी अच्छी देती रहती हूँ। और अपने फ्रेंड सर्किल रिलेशन में इसे शेयर करिएगा और लाइक किए बिना तो मत जाइएगा। तो फिर जल्द मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। Thanks for watching.